नमस्ते इंडिया, जब भी हैर जेल की बात आती है, तब लोगों के जहन में बस एक ही खयाल आता है, मतलब हैर जेल तो वो मार्केट में जो छोटी-छोटी बंद दिब्बियों में मिलता है, बस उसी को हैर जेल कहा जाता है, मगर ऐसा नहीं है, आप अपना हैर जेल खुद ही बना सकते हो, देखे ये मार्केट में मिलने वाले जो जेल होते है, वो एक तो बहुत ही महंगे होते हैं, और साथ ही में इसमें अलग-अलग तरह के कैमिकल्स यूज़ किये जाते हैं, जिसकी वज़़े से बाल जो है खड़े हो जाते हैं, और बहुत ही खुरदूरे से लगते हैं, तो आपको ये महंगे और कैमिकल्स यूज़ करने के कोई ज़रूरत नहीं है, देखे खास तोर पर महिलाओं में ये शिकायत रहती है कि उनके बाल नहीं बढ़ रहे होते हैं, या तो फिर बहुत ही हैरफॉल भी होता है, और साथ ही में उनको सॉफ्ट बाल भी ही चाहिए होते हैं, तो आप क्या कर सकते हो, आप अलसी के बीज के मदद से घर पर हैल जेल खुदी बना सकते हो, देखे एक तो अलसी के बीजों के अंदर ओमेगा-3 fatty acid होता है, प्रोटीन होता है, और वो बालों को और scalp को बहुत ही ज्यादा अलग-अलग तरह से फाइद भी हो जाएंगे, इसका हे जर बनाने के लिए आपको एक बरतन में, अलसी के जो बीज होते हैं, उसको उबाल लेना है, दरसल अलसी के बीजों के अंदर जब उबाला जाता है, तो उसमें बहुत ही चिप-चिपा जो पानी होता है, वो आपके बालों को बहुत ही ज्यादा benefit दे सकता है, आपको simply एक बरतन में अलसी के बीच को पानी के साथ उबाल लेना है, फिर इसको छानने के लिए आपको एक कपड़े का इस्तिमाल करना है, जैसे ही आप एक कपड़े के अंदर इस पानी को इस बीच को छान लेते हो, तो इसके एक पोटली बनाकर हाथों से जोड़ते जाओगे तो बरतन में नीचे बरतन में जैल जो है वो जमा होता जाएगा, फिर आप इस जैल को एक बंद शीसी में या तो फिर काज की डबी में को भी बनी में भर कर आप स्टोर कर सकते हो, इसको अपलाई करने के लिए आप अपनी स्कैल्प लगा सकते हो, इससे आप हैर मास्क भी बना सकते हो, ये जो आपने जैल बनाया है, उसके अंदर आपको अलोविरा का जैल एड़ करना है, इन दोनों को मिक्स करके आप अपने बालों में 10 से 15 मिनिट तक लगा कर आप अपने बाल साफ पानी से दो सकते हो, इससे भी जो है वो बाल जो है बहुत ही मुलायम भी हो जाएगे